दोस्तों, अगर आप एक CSC सेंटर संचालक हैं, आप अपने गांव, शहर या फिर कस्बे में CSC का सेंटर चलाते हैं और अगर आप अपने सेंटर पर अपने कस्टमर्स को insurance की सर्विस प्रोवाइड करना चाहते हैं, जैसे कि health insurance, car insurance, bike insurance, life insurance, तो इन सभी सर्विस को आप डायरेक्ट अपने कस्टमर को प्रोवाइड नहीं कर सकते हैं। सबसे पहले इन सभी सर्विस को आपको अपनी CSC आईडी में एक्टिवेट कराना होगा। तो एक्टिवेट कराने के लिए आपको CSC की तरफ से एक INS का एग्जाम देना होता है। जैसे ही आप INS का एग्जाम पास कर लेते हैं तो 24 से 48 घंटों के अंदर आपकी CSC आईडी में insurance की सभी सर्विस एक्टिवेट हो जाती है। उसके बाद इन सभी सर्विस को आप अपने कस्टमर को प्रोवाइड करा सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको INS का रजिस्ट्रेशन करना है, कितनी फीस लगती है, कैसे आपको एग्जाम को पास करना है, एग्जाम में किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं। कंप्लीट जानकारी आज की इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि INS को, INS exam को पास करने के लिए पीडीएफ आपको कहां से मिलेगा। तो ये वीडियो आपको एंड तक देखनी है, बीच में स्किप नहीं करना है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
तो भाई INS का रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको इस वेबसाइट पर आ जाना है। इस वेबसाइट का लिंक मैं आपको डायरेक्ट वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो उस पर क्लिक करके आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। इस वेबसाइट की मदद से आप रैप का रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं और INS का रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं। अब ये rap registration क्या होता है, कैसे आपको इसका रजिस्ट्रेशन करना है, कैसे आपको रैप का एग्ज़ाम देना है, इस पे मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपको INS का रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। तो INS का रजिस्ट्रेशन करने के लिए यहाँ पे आपको vle ins का एक ऑप्शन मिलेगा। जैसे आप इस पे अपने माउस का कर्सर लेके आओगे तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, रजिस्ट्रेशन और लॉगिन। तो यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको अपनी CSC ID enter करनी है, यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको ये कैप्चा एंटर करना है और नीचे आपको साइन इन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा you are certified VLE for selling insurance product, तो यहाँ पे आपको नो को चूज करना है। जैसे आप नो को चूज करोगे तो आपके सामने एक लिंक आ जाएगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप लिंक पर क्लिक करोगे तो आपको दोबारा से वेबसाइट पर रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। उसके बाद फिर से यहाँ पे आपको vle ins पर क्लिक करना है और नीचे आपको रजिस्ट्रेशन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने रजिस्ट्रेशन फॉर्म आ जाएगा, इस फॉर्म को आपको फिल करना होगा। तो यहाँ पे आपकी CSC ID और आपका नाम ऑटोमेटिक एंटर हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने फादर्स का फुल नेम एंटर करना है, यहाँ पे आपको अपनी मदर्स का फुल नेम एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे आपकी जो ईमेल आईडी है वो ऑटोमेटिक एंटर हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ को एंटर करना है। जैसे आप एंटर करोगे तो आपके सामने कैलेंडर ओपन हो जाएगा। इस कैलेंडर से आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पे आपको चूज कर लेनी है। उसके बाद यहाँ पे आपको जेंडर का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको अपने जेंडर को सेलेक्ट कर लेना है।
उसके बाद यहाँ पे आपको रिलीजन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। अब जो भी आपका रिलीजन है वो यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको कैटेगरी का ऑप्शन मिलेगा, जो भी आपकी कैटेगरी है S C, S T, O B C या फिर जनरल, जो भी आपकी कैटेगरी है वो यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद आपको नीचे आना है। अब यहाँ पे आपको अपना एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो को अपलोड करना होगा। फ़ोटो को अपलोड करना काफ़ी ज़्यादा आसान है, आप जानते होंगे। यहाँ पे आपको चूज़ फाइल पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सिस्टम की फाइल ओपन हो जाएगी। अब यहाँ से आपको अपने फ़ोटो को अपलोड कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। अब जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है, टेंथ, ट्वेल्थ या फिर आईटीआई डिप्लोमा, जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है वो यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद आपको नीचे आना है। अब यहाँ पे आपका जो स्टेट है और आपका जो डिस्ट्रिक्ट है वो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको अपनी ग्राम पंचायत का नेम एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको लाइन वन और लाइन टू का ऑप्शन मिलेगा। अब इसमें आपको अपने कंप्लीट एड्रेस को एंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने एरिया के पिन कोड को एंटर कर देना है। उसके बाद आपको नीचे आना है। अब यहाँ पे आपको अपने डॉक्यूमेंट को अपलोड करना होगा। तो सबसे पहले आपको अपने एक आईडी प्रूफ को अपलोड करना होगा। तो आईडी प्रूफ को अपलोड करने के लिए यहाँ पे आपको सेलेक्ट डॉक्यूमेंट का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपके सामने काफ़ी सारे डॉक्यूमेंट आ जाएंगे, जैसे कि Aadhaar card, driving licence, passport, ration card, voter ID card. तो इनमें से आपको किसी भी एक डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पे आधार कार्ड को सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने आधार नंबर को एंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने आधार कार्ड को अपलोड करना होगा। अब आधार कार्ड को अपलोड करने से पहले आपको कुछ ज़रूरी बातों का ध्यान रखना है, जैसे कि आपको अपने आधार कार्ड की फ्रंट साइड और बैक साइड दोनों को अपलोड करना है और आपके आधार कार्ड की जो मैक्सिमम साइज है वो पिछहत्तर के बी यानी कि सेवेंटी फाइव के बी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और आप अपने आधार कार्ड को जेपीजी या फिर पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने पैन कार्ड को अपलोड करना होगा। तो पैन कार्ड को अपलोड करने के लिए यहाँ पे आपको अपने पैन नंबर को एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने पैन कार्ड को अपलोड कर देना है। इसी तरीके से आप अपने एजुकेशन प्रूफ को अपलोड करना होगा। तो जो भी आपकी एजुकेशन है, जो भी ऊपर आपने सेलेक्ट किया है, उसकी यहाँ पे मार्कशीट को आपको अपलोड कर देना है। सभी डिटेल्स को एंटर करने के बाद नीचे आपको प्रोसेस टू पे का एक ऑप्शन मिलेगा, लेकिन इस पे क्लिक करने से पहले आपको अपने फॉर्म को एक बार अच्छे से चेक कर लेना है। उसके बाद नीचे आपको प्रोसेस टू पे पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने CSC का पेमेंट गेटवे आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको दो सौ रुपये का पेमेंट करना होगा जो कि आपके वॉलेट से काटे जाएंगे और इसमें आपको एक रुपये का भी कमीशन नहीं मिलेगा। तो पेमेंट करने के लिए यहाँ पे आपको अपनी CSC ID के पासवर्ड को एंटर करना है। उसके बाद नीचे आपको वैलिडेट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी CSC वॉलेट का पिन एंटर करना है और नीचे आपको पे पर क्लिक कर देना है। जैसे आप पे पर क्लिक करोगे तो आपका जो पेमेंट है वो सक्सेस हो जाएगा।
और आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको अपनी प्रोफाइल में लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के लिए यहाँ पे आपको VLE INS का ऑप्शन मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे आपको लॉगिन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी CSC ID को एंटर करना है। यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको ये कैप्चा एंटर करना है और नीचे आपको साइन इन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपकी प्रोफाइल ओपन हो जाएगी। अब आपको अपने एग्जाम को कंप्लीट करना होगा। एग्जाम को कंप्लीट करने से पहले आपको अपने मॉड्यूल कंप्लीट करने होंगे। जैसे आप टीसी का एग्जाम देते हैं तो टीसी का एग्जाम देने से पहले आपको असेसमेंट को कंप्लीट करना होता है। वैसे ही आपको यहाँ पे मॉड्यूल को कंप्लीट करना होगा। तो मॉड्यूल को कंप्लीट करने के लिए यहाँ पे आपको मॉड्यूल्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने 16 मॉड्यूल आ जाएंगे। इन सभी मॉड्यूल को आपको कंप्लीट करना होगा। मॉड्यूल को कंप्लीट करना आसान है, बस यहाँ पे आपको लॉन्च का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने मॉड्यूल ओपन हो जाएगा। इस मॉड्यूल को यहाँ से आप रीड भी कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट आपको यहाँ पे क्लोज पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपका जो मॉड्यूल है वो कंप्लीट हो जाएगा। इसी तरीके से यहाँ पे आपको सोलह के सोलह मॉड्यूल को कंप्लीट कर लेना है। सभी मॉड्यूल को कंप्लीट करने के बाद आप डायरेक्ट अपने एग्जाम को क्लियर कर सकते हैं। एग्जाम क्लियर करने के लिए यहाँ पे आपको एग्जामिनेशन का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इंस्ट्रक्शन आ जाएंगे। जैसे कि यहाँ पे आपको बताया गया है कि एग्जाम में आपसे टोटल 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और आपका जो एग्जाम होगा वो टोटल 30 मिनट का होगा। तो एग्जाम को कंप्लीट करने के लिए सिंपली यहाँ पे आपको टर्म्स को एक्सेप्ट करना है। उसके बाद आपको स्टार्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप स्टार्ट पर क्लिक करोगे तो आपका एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा। अब एग्जाम आपको कैसे कंप्लीट करना है इस पे मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, जिसमें मैंने आपको live exam दे के दिखाया है। और इस एग्जाम का जो पीडीएफ है, जो क्वेश्चन पेपर है, वो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे और टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब जैसे ही आपका एग्जाम कंप्लीट होगा और आप एग्जाम में पास हो जाओगे तो तुरंत ही आपका सर्टिफिकेट जनरेट हो जाता है। अब यहाँ पे कुछ लोगों का सवाल होगा कि सर अगर इनकेस हम फेल हो जाएंगे तो फिर क्या होगा? तो भाई आप हमारे पीडीएफ से अपना एग्जाम दीजिए, आप बिल्कुल भी फेल नहीं होंगे, 100% की हमारी गारंटी है। हमारे पीडीएफ से अगर आप एग्जाम दोगे तो फेल होने की आप टेंशन छोड़ दीजिए, आप 100% पास हो जाओगे। तो सर्टिफिकेट को डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे आपको सर्टिफिकेट का ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करके आप अपने सर्टिफिकेट को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे हमारा एग्जाम अभी कंप्लीट नहीं है तो यहाँ पे नोट अवेलेबल दिखा रहा है, या फिर डायरेक्ट डैशबोर्ड पर क्लिक करके भी आप अपने सर्टिफिकेट को डाउनलोड कर सकते हैं।
तो दोस्तों इस तरीके से आप INS exam का रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और रजिस्ट्रेशन करने के बाद एग्जाम आपको कैसे देना है तो इस पे मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और अगर आपको पीडीएफ की जरूरत है तो पीडीएफ का लिंक आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा और टेलीग्राम चैनल का लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो डेफिनेटली यार वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। और अगर आपके मन में कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है या फिर रजिस्ट्रेशन करने में आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे Comment कर देना या फिर आप मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं। और अगर आप चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो घंटा बजा के करना।